दोस्तों, यदि आपने भी कोई निवास प्रमाण पत्र या जाति प्रमाण पत्र के लिए अप्लाई किया है और जब आप उसके स्टेटस देखने के लिए आएंगे तो वहाँ पर आपको दिखाई देगा कि आवेदन की जांच हो चुकी है और स्वीकृत या अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है। इस तरह से आपको स्थिति को दिखाएगा और इसे काफ़ी दिन का समय हो गया है। लेकिन अभी आपने देखा होगा यूपी में पुलिस की भर्ती निकली हुई है जिसमें काफ़ी टाइम लग रहा है। तो ऐसे में यदि आपकी भी ये स्थिति दिखा रहा है तो आखिर क्या समस्या है, ये स्थिति क्यों दिखाता है, इसका रीजन क्या है, इसका समाधान क्या है, पूरी जानकारी आप इस वीडियो के माध्यम से देखने वाले हैं। तो चलिए, तो दोस्तों चैनल पर नहीं हो चैनल सब्सक्राइब करना है, साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन करना, जिससे आगे आने वाले जो वीडियो उनको आप लगातार देख सकें। तो चलिए।
तो दोस्तों कई दिन से मेरे पास काफ़ी सारे दोस्तों कमेंट आ रहे हैं, वो पूछ रहे हैं सर हमने कोई सर्टिफिकेट के लिए अप्लाई किया है, उस सर्टिफिकेट को काफ़ी दिन हो गए हैं, लेकिन जब हम उसकी स्थिति को देखने के लिए आते हैं तो वहाँ पर हमें मिलता है कि आवेदन की पूरी जाँच हो चुकी है, आवेदन स्वीकृत या अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है, लेकिन इसको काफ़ी दिन का समय हो गया है, लेकिन ना तो ये अपलोड ही हो रहा है ना ही ये रिजेक्ट हो रहा है। तो इसके क्या क्या रीजन हो सकते हैं? जैसे कि दोस्तों मेरे केस में देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर एक आवेदन की स्थिति को देखा हुआ है, तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा आवेदन की जांच हो चुकी है एवं संबंधित अधिकारी की स्वीकृत या अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है। यानी आपने जो आवेदन अप्लाई किया है उसकी पूरी जांच हो चुकी है। आपके आवेदन की जितनी जांच की जाती है, चाहे वो लेखपाल के माध्यम से की जाती है या, या तहसीलदार के माध्यम से की जाती है, वो जांच यहाँ पर पूरी हो चुकी है एवं संबंधित अधिकारी की अस्वीकृत या अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है। जैसे कि आपको मालूम होगा, जैसे आय प्रमाण पत्र है, ये तहसीलदार के पोर्टल से जारी होता है। अब यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, यहाँ पर मैं विवरण हेतु क्लिक करें, मैं यहाँ पर क्लिक कर दूँ तो दोस्तों जैसे मैंने यहाँ पर विवरण पर क्लिक किया है तो यहाँ पर आप पूरी प्रोसेस देख सकते हैं। सबसे पहले आपको यहाँ पर फॉरवर्ड फ्रॉम, यानी कहाँ से ये आवेदन फॉरवर्ड हुआ है। जैसे कि जो भी जनसेवा केंद्र संचालक होते हैं उनके पास आईडी और पासवर्ड होता है ई डिस्ट्रिक्ट आईडी का, तो यहाँ पर जिनके भी नाम पर ई डिस्ट्रिक्ट आईडी होती है उनका नाम यहाँ पर शो होता है, यानी इन किसके पोर्टल से ये फॉरवर्ड किया गया है, यानी किसकी आईडी से ये फॉरवर्ड किया गया है। उसके बाद दोस्तों आपको मालूम होगा जो आय प्रमाण पत्र होता है वो सबसे पहले तहसीलदार के पोर्टल पर जाता है। आपके तहसील में जो भी तहसीलदार होता है उनके पोर्टल पर ये जाता है। जैसे फॉरवर्ड टू, यानी किसके यहाँ पर ये फॉरवर्ड किया गया है, जैसे तहसीलदार के पोर्टल पर ये फॉरवर्ड किया गया है। आप यहाँ पर डेट देख सकते हैं किस डेट को ये फॉरवर्ड किया गया है। अब दोस्तों बारी आती है तहसीलदार के पोर्टल से आपके आवेदन की रिपोर्ट लगने की। जैसे ही तहसीलदार के पोर्टल से आपके आवेदन की रिपोर्ट लगा दी जाएगी तो उसके बाद उसको आवेदन को फॉरवर्ड कर दिया जाता है, यानी फॉरवर्ड कर दिया जाता है। आपके जो भी क्षेत्रीय लेखपाल होते हैं उनके पोर्टल पर इस आवेदन को फॉरवर्ड कर दिया जाता है। जैसे कि फॉरवर्ड टू जो लेखपाल होते हैं उनके पोर्टल पर ये फॉरवर्ड किया गया, उनका नाम आपको यहाँ पर शो होगा, किस तारीख को ये फॉरवर्ड किया गया उसकी डेट आप देख सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप स्टेप थ्री देखेंगे। अब दोस्तों बात आती है क्षेत्रीय लेखपाल के पोर्टल से रिपोर्ट लगने की।
आपके आवेदन पर जब भी क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से रिपोर्ट लगा दी जाएगी तो रिपोर्ट लगाने के बाद में वो फॉरवर्ड करेंगे किसके पास, यानी तहसीलदार के पोर्टल पर। तो यहाँ पर इन्होंने रिपोर्ट लगा दी है, उसके बाद ये तहसीलदार के पोर्टल पर ये फॉरवर्ड कर दिया गया है, यानी तहसीलदार के पोर्टल पर वापस इसको भेज दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर क्षेत्रीय लेखपाल की रिपोर्ट लग चुकी है। तो दोस्तों जैसे लेखपाल अपने पोर्टल पर यानी अपनी आईडी से आपके आवेदन की रिपोर्ट लगा देते हैं, यानी उसको जांच कर लेते हैं, उसके बाद वापस से तहसीलदार के पोर्टल पर उसको भेजते हैं। तो जैसे ही वो तहसीलदार के पोर्टल पर भेजेंगे तो जब आप उसकी आवेदन की स्थिति देखने के लिए जाएंगे तो वहाँ पर आपको मिलेगा आवेदन की जांच हो चुकी है एवं संबंधित अधिकारी की स्वीकृत या अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है, यानी आपके आवेदन की पूरी जांच हो चुकी है। अब दोस्तों जब आपका आवेदन तहसीलदार के पोर्टल पर मौजूद होता है, यानी तहसीलदार के आईडी पर मौजूद होता है, तो उस समय आपको यहाँ पर मिलेगा आवेदन की जांच हो चुकी है एवं संबंधित अधिकारी की स्वीकृत अस्वीकृत हेतु प्रतीक्षारत है, यानी आपका जो आवेदन अभी है ये तहसीलदार के पोर्टल पर मौजूद है। अब दोस्तों बात आती, काफ़ी दोस्तों कमेंट आता है कि हमारे आवेदन की जांच हुए काफ़ी दिन हो गए, यानी उसको 10 दिन हो गए या 15 दिन हो गए, लेकिन वो अभी अपलोड नहीं हुआ है, तो इसका रीज़न क्या-क्या हो सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, जब आप कोई भी आवेदन ऑनलाइन करते हैं तो उसको 15 दिन का समय लगता है पूरा कंप्लीट होने में, और कभी-कभी केस में ऐसा देखा जाता है कि उसको 20 दिन या 25 दिन भी लग जाता है। तो दोस्तों ऐसा तब होता है जब आपकी तहसील में कोई नया तहसीलदार आ जाता है या पुराने तहसीलदार का ट्रांसफ़र हो जाता है, तो उस स्थिति में ऐसा होता है कभी-कभी कि जो आपके आवेदन उनके पोर्टल पर डले हुए होते हैं तो उनको थोड़ा टाइम लग जाता है अपलोड होने में। और दोस्तों मैं इसका दूसरा रीज़न आपको बता दूं, जो ज़्यादातर केसों में देखा जाता है, ये दूसरा रीज़न ही इसमें महत्वपूर्ण होता है। तो वो क्या रीज़न है? तो दोस्तों जब आपके क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से जब रिपोर्ट लगाई जाती है तो वो रिपोर्ट किस तरह की लगा रहे हैं, या तो उस आवेदन को रिजेक्ट कर रहे हैं या उस आवेदन को अप्रूव कर रहे हैं। जैसे कि उन्होंने आवेदन को अप्रूव किया तो तहसीलदार के पोर्टल पर वो भेजेंगे, तो तहसीलदार के पोर्टल पर 2-4 दिन बाद ही, यानी लास्ट में आपको बता दूं दोस्तों 10 दिन के बाद ही उस सर्टिफिकेट को अपलोड कर दिया जाता है। लेकिन यदि आपके क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से यदि आपके आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाता है तो जब वो आवेदन को रिजेक्ट कर दिया जाएगा उसके बाद उस आवेदन को तहसीलदार के पोर्टल पर भेजा जाएगा, तो वो आप जो आपका आवेदन रिजेक्ट होगा तो वो आपका आवेदन रिजेक्ट वाली सूची में तहसीलदार के पोर्टल पर जाएगा। और तहसीलदार के पोर्टल पर जो आवेदन अप्रूव हो चुके हैं, यानी क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से जो आवेदन स्वीकृत हो चुके हैं, तो उन सर्टिफिकेट को बहुत ही जल्द अपलोड किया जाता है। लेकिन जो आपके आवेदन क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से रिजेक्ट कर दिए गए हैं किसी भी कारण की वजह से, उन आवेदन को बाद में अपलोड कर दिया जाता है। तो दोस्तों इसका मुख्य यही कारण हो सकता है कि आपका आवेदन कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो गया है, यदि आपका आवेदन क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से रिजेक्ट कर दिया गया है तो उस आवेदन को जो तहसीलदार के पोर्टल पर जाएगा तो वो रिजेक्ट वाली सूची में जाएगा और रिजेक्ट वाली जो सूची के जो आवेदन होते हैं तो उन आवेदनों को बाद में अपलोड कर दिया जाता है। यानी बाद में अपलोड नहीं, आपको वहाँ पर क्लियर मिल जाएगा कि आपका आवेदन अस्वीकृत हो चुका है। लेकिन आपको जब भी आपको क्लियर होगा, जब तहसीलदार के पोर्टल से उस आवेदन को अप्रूव किया जाएगा या रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और ज़्यादातर केसों में देखा जाए जो आवेदन क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से रिजेक्ट होते हैं वो तहसीलदार के पोर्टल पर जब तक वो अपलोड नहीं किए जाएंगे, यानी जब तक वो तहसीलदार के पोर्टल से उसकी जांच नहीं की जाएगी, तब तक आपको यहाँ पर शो नहीं होगा कि आपका आवेदन अस्वीकृत कर दिया गया है। तो दोस्तों इसका मुख्य यही कारण हो सकता है कि आपका आवेदन कहीं रिजेक्ट तो नहीं हो गया। यदि आपका आवेदन क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से रिजेक्ट कर दिया गया है तो तहसीलदार के पोर्टल पर रिजेक्ट वाली सूची में जाएगा और जो रिजेक्ट वाली सूची के जो आवेदन होते हैं उनको बाद में स्वीकृत किया जाता है। यदि आपका क्षेत्रीय लेखपाल के माध्यम से उसको अस्वीकृत कर दिया गया है तो जब उसको अपलोड किया जाएगा तो यहाँ पर आपको शो होगा कि आपका आवेदन अस्वीकृत कर दिया गया है। लेकिन जब तक क्षेत्रीय लेखपाल उस पर रिपोर्ट नहीं लगाएंगे तब तक आपको यही स्थिति दिखाई देगा, जैसे कि आप यहाँ पर मेरे केस में देख रहे हैं। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।